तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ का हिंदी पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, ट्वेल्थ क्लास के हिंदी के अंतर्गत Pratipurti में दूसरा चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है clerk ki maut. जी हाँ, ये Pratipurti में दूसरा चैप्टर है, लेकिन अगर देखा जाए तो ये अट्ठाईसवां चैप्टर है। मतलब टोटल अगर चैप्टर की बात करें, गद्यखंड, काव्यखंड और Pratipurti सबको मिलाकर, तो ये चैप्टर नंबर अट्ठाईस है। और आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के हिंदी के बुक में टोटल उनतीस चैप्टर है, ठीक है ना। गद्यखंड में टोटल तेरह चैप्टर, काव्यखंड में तेरह चैप्टर जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। Pratipurti में तीन चैप्टर बचा हुआ था क्योंकि तेरह तेरह छब्बीस तो कंप्लीट हो चुका है। तीन चैप्टर Pratipurti में बचा हुआ था और एक चैप्टर मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, यानी कि Pratipurti का पहला चैप्टर ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है। काव्यखंड का भी तेरह, गद्यखंड का भी तेरह, यानी कि टोटल सत्ताईस चैप्टर आप लोग को पढ़ाया जा चुका है। अट्ठाईसवां चैप्टर आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं और यहाँ पर चैप्टर नंबर दो इसलिए लिखी हूँ मैं क्योंकि ये Pratipurti में दूसरा चैप्टर है। कुल मिलाकर बात की जाए तो ये अट्ठाईसवां चैप्टर है, ठीक है ना। चैप्टर का नाम क्या है? Klark ki maut. बहुत ही मज़ेदार इसमें कहानी है, मतलब कि क्या बताया जाए, एक ऐसे व्यक्ति की कहानी है ना जो बेचारा बहुत ही ज़्यादा भोला रहता है। भोला नहीं कहिए, बेवकूफ़ कहिए तो ठीक रहेगा, क्योंकि इंसान को भोला रहना चाहिए, ठीक है, मतलब भोलापन तो होनी चाहिए इंसान के अंदर, ईमानदारी होनी चाहिए, लेकिन इतना ज़्यादा भोलापन नहीं होना चाहिए कि भोलापन का लिमिट क्रॉस कर दे, ठीक है ना। वो व्यक्ति की ऐसी मतलब दुर्दशा हो जाती है ना, ईमानदार रहता है बेचारा, भोला रहता है, ठीक है ना, सोचता है कि हमसे कोई गलती ना हो जाए, और इस इस घनचक्कर में ना वो इस तरह फंस जाता है कि उसके दिल पर चोट लगता है, ठीक है, दुख लगता है, और उसके बाद से भोलापन का लिमिट क्रॉस कर जाता है और आखिर में उसकी मौत हो जाती है। पूरी कहानी क्या है मैं आप लोगों को बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले इस चैप्टर के जो राइटर हैं यानी कि लेखक हैं उनके बारे में थोड़ा सा डिटेल्स दिया गया है, उसको समझ लीजिए। Klark ki maut चैप्टर का नाम है और इस चैप्टर के जो राइटर है वो है अंतोन चेखव। बहुत ही अजीबोगरीब नाम है, उल्टा टेढ़ा मेढ़ा नाम आप बोल सकते हैं क्या, अंतोन चेखव। लेकिन जैसा भी है, जो भी नाम है अच्छा है, क्योंकि ये रूसी आदमी थे और रूस में टेढ़ा मेढ़ा नाम होता ही है। हम लोग हम लोगों का जो नाम होता है इंडिया में तो वो इंडियन मतलब लगता है कि हाँ इंडियन है, लेकिन इस नाम को पढ़कर लग जा रहा है कि हाँ ये अपने देश का नाम तो हो ही नहीं सकता है, अंतोन चेखव। तो ये जो थे ना लेखक हैं ये अंतोन चेखव, और ये एक रूसी कथाकार थे, यानी कि ये रूस के रहने वाले थे। भाई इनकी जन्म वहीं पर हुई थी अठारह सौ साठ में और इनकी मृत्यु हो गई थी उन्नीस सौ चार में। और ये क्या थे? रूसी कथाकार, यानी कि कथा लिखते थे, कहानी वगैरह लिखा करते थे और नाटककार भी थे, ठीक, नाटक भी लिखा करते थे। तो बस इतना ही डिटेल्स आप लोग को जानना है। इतना याद रखिएगा कि ये रूस के रहने वाले थे, यानी कि रूसी कथाकार थे, नाटककार भी थे। और अंतोन चेखव के बारे में एक और महान रूसी कथाकार है जिनका नाम है लेओ टोल्स्टॉय। उन्होंने कहा है कि अंतोन चेखव एक अतुलनीय कलाकार है, यानी कि इनकी तुलना किसी से नहीं की जा सकती है, मतलब ये अपने आप में यूनिक है, बहुत ही अच्छी कथा यानी कि कहानी लिखा करते हैं, ठीक है।
तो ये सारी बात हो गई। अब चलिए मैं फटाफट इस पूरी कहानी को बता देती हूँ। तो समझिए, यहाँ पर clerk ki maut चैप्टर का नाम है, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो कि क्लर्क रहता है, उसकी मौत हो जाती है, तो आखिर उसका नाम क्या रहता है? तो समझिएगा, यहाँ पर उस व्यक्ति का नाम रहता है इवान दमित्रिच चेरव्यकोय को चेरव्यको, ठीक है ना। थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा नाम है क्योंकि ये रूसी कहानी है और रूस में लोगों का नाम टेढ़ा मेढ़ा ही रहता है। अगर इंडियन मतलब भारत की तुलना में देखा जाए तो रूस का नाम, रूस के लोगों का नाम टेढ़ा मेढ़ा ही रहता है। तो समझिएगा, यहाँ पर clerk ki maut चैप्टर का नाम है, यानी कि इस कहानी में इस टाइटल को पढ़कर ऐसा लग रहा है कि इस पूरी कहानी में कोई व्यक्ति है जो कि क्लर्क के पोस्ट पर है और उसकी मौत हो गई है। तो बिल्कुल सही आप लोग सोच रहे हैं, उस व्यक्ति का नाम रहता है इवान दमित्रिच चेरव्यकोव, ठीक है ना। यही क्लर्क के पोस्ट पर रहते हैं, यानी कि ये क्लर्क रहते हैं, ठीक है। और इस चैप्टर के प्रमुख पात्र हैं, यानी कि मेन कैरेक्टर है जिस पर ये कहानी लिखी गई है। ध्यान रखिएगा, इवान दमित्रिच चेरव्यकोव, ये क्या रहते हैं? क्लर्क रहते हैं, ठीक है, ये नाम है, ठीक है। इवान दमित्रिच चेरव्यकोव नाम के व्यक्ति रहते हैं जो कि क्लर्क रहते हैं। अब इन्हीं की कहानी आप लोग को पढ़नी है इस चैप्टर की, ये प्रमुख पात्र हैं। और एक और बात याद रखिएगा, एक व्यक्ति और हैं, मतलब इस कहानी में एक और कैरेक्टर है जिनका नाम है ब्रिजालोव, ठीक है। ब्रिजालोव नाम के एक व्यक्ति रहते हैं जो क्या रहते हैं, वो यातायात मंत्रालय के सिविल जनरल रहते हैं, सिविल जनरल के पोस्ट पर ये रहते हैं। मतलब कि आप यूँ कह सकते हैं ब्रिजालोव नाम के व्यक्ति रहते हैं, ये क्या है, एक सिविल जनरल है, ठीक है। चलिए अब कहानी स्टार्ट होती है और ज़रा आप लोग ध्यान से सुनिएगा, मैं पढ़ रही हूँ। एक सुंदर रात को क्लर्क इवान दमित्रिच चेरव्यकोव अव्वल दर्जे की दूसरी पंक्ति में बैठकर दूरबीन की मदद से लक्लोचेस द कर्नविल का आनंद ले रहे थे, ठीक है। यानी कि यहाँ पर मैं लिख दी हूँ लक्लोचेस द कर्नविल, ये एक कह सकते हैं खेल का नाम है, ठीक है। तो इसी खेल का आनंद ले रहे थे कौन? तो इवान दमित्रिच चेरव्यकोव, जो कि एक क्लर्क थे। सुंदर रात को क्लर्क जो है ना इवान दमित्रिच, इनको सिर्फ मैं दमित्रिच ही बोल रही हूँ। तो जो क्लर्क हैं दमित्रिच, वो अव्वल दर्जे की दूसरी पंक्ति में बैठकर दूरबीन की मदद से लकलेचो लक्लोचेस द कर्नविल का आनंद ले रहे थे। यानी कि जो खेल है इसको दूरबीन से दूरबीन लगाकर देख रहे थे और खेल का आनंद ले रहे थे। और अव्वल दर्जे के लोग वहाँ पर बैठे हुए थे, यानी कि जितने भी लोग वहाँ पर मतलब बैठे हुए थे और खेल का आनंद ले रहे थे वो सभी लोग अव्वल दर्जे के थे, यानी कि बड़े बड़े पोस्ट पर थे, बड़े बड़े लोग थे, ठीक है। और इनको मज़ा भी आ रहा था दमित्रिच को, क्योंकि वो बड़े बड़े लोगों के साथ बैठे हुए थे और वो भी नहीं तो दूसरी पंक्ति में बैठकर ये खेल का आनंद ले रहे थे। वह खेल देख रहा था, यानी कि दमित्रिच जो है ना वो खेल देख रहा था और अपने को सबसे सुखी मनुष्य समझ रहा था। जब यकायक कहानियों में, यकायक घिसा पिटा शब्द हो गया, ठीक है, यहाँ पर बोला जा रहा है कि वो दमित्रिच नाम का व्यक्ति जो है ना, वो खेल देख रहा था और अपने आप को सबसे सुखी मनुष्य समझ रहा था, यानी कि बहुत ही ज़्यादा उसको अंदर से आनंद आ रहा था और अंदर से सुख का इसको अनुभव हो रहा था, बहुत ही ज़्यादा खुश था, बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि बड़े बड़े लोगों के साथ बैठा हुआ था, दूरबीन से खेल का मज़ा ले रहा था, खेल देख रहा था, ठीक है, अपने आप को मतलब सबसे सुखी इंसान समझ रहा था, ठीक है। तभी क्या हुआ, यकायक उसका चेहरा सिकुड़ गया। ये दमित्रिच दमित्रिच जो कि क्लर्क रहता है, क्या हुआ अचानक, क्या हुआ यकायक यानी कि अचानक दमित्रिच का चेहरा जो है ना वो सिकुड़ गया और उसकी आंखें आसमान की ओर चढ़ गई, आसमान की ओर चढ़ गई, उसकी सांस रुक सी गई, वह आंखों से दूरबीन हटाकर अपने स्थान पर दोहरा हो गया। यानी कि बोला जा रहा है कि वो आसमान, उसकी आंखें जो है ना आसमान की ओर चढ़ गई और दमित्रिच की जो सांसें हैं ना वो रुक गई, वो आंखों से दूरबीन हटा लिया और अपने स्थान पर दोहरा हो गया, यानी कि क्या बोला जाता है, सतर्क हो जाना। और आँख छी, यानी कि <laughs> यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि ये जो दमित्रिच है इसको छींक आता है। क्या होता है, छींक आते समय आप लोग जानते हैं ना, चेहरा सिकुड़ सा जाता है, आंखें आसमान की ओर चढ़ जाती हैं, ठीक है, और सांस रुक सी जाती है। और फिर छी मतलब क्या किए दमित्रिच जो है ना आँख से दूरबीन हटाकर अपने स्थान पर दोहरा हो गए और छी यानी कि छींक दिए। कहने का मतलब यह है कि उसे छींक आ गई, मतलब बताया जा रहा है कि दमित्रिच को क्या आ गई, छींक आ गई, वो छींक दिए। यूँ तो हर किसी को जहाँ चाहे छींकने का हक है, ये सोच रहे थे दमित्रिच कि यूँ तो जिसको जहाँ चाहे छींकने का हक है, अब कभी भी किसी भी जगह छींक आ सकती है, ठीक है। किसान, थाने का दारोगा, यहाँ तक कि प्रीवी काउंसिल के मेंबर तक सब लोग छींकते हैं, हर कोई छींकता है, हर कोई, ठीक है, हर इंसान छींकता है, ये तो सही बात है। तो यही बात जो है ना दमित्रिच को इससे कोई झेप नहीं लगी और रुमाल से उसने अपनी नाक पोंछी और एक शिष्ट व्यक्ति होते हुए अपने चारों तरफ देखा कि वह कि कहीं उसकी छींक से किसी को असुविधा तो नहीं हुई। तो यहाँ पर जो है ना दमित्रिच नाम के जो क्लर्क थे इनको छींक आ गई और ये सोच रहे थे ये कि छींक आना तो नॉर्मल बात है, हर इंसान मतलब कि चाहे किसान हो, थाने का दरोगा हो, प्रीवी काउंसिल के मेंबर हो, कोई भी इंसान हो, हर इंसान को छींक आती है, कभी भी किसी भी जगह आ सकती है और हर इंसान छींकता है, हर कोई छींकता है, ठीक है। और इसी वजह से दमित्रिच को जो है ना अपने आप पर मतलब शर्म नहीं आई, मतलब गिल्टी फील नहीं हुआ, दोषी फील नहीं किए। और उसके बाद से क्या किए, रुमाल लिए और अपने नाक अपनी नाक को पोंछने लगे। और एक शिष्ट व्यक्ति होते हुए यानी कि बड़े बड़े लोगों के साथ बैठे हुए थे और शिष्टाचार के नाते ये जो दमित्रिच हैं वो अपने चारों तरफ देखने लगे कि उनकी छींक जो है ना किसी को असुविधा तो नहीं पहुंचाई है, यानी कि जब वो छींके हैं तो इससे किसी को असुविधा तो नहीं हुई है। और तभी वह सचमुच झेप गए क्योंकि उसने एक वृद्ध व्यक्ति को पहली पंक्ति में अपने ठीक आगे बैठा हुआ देखा जो अपनी गंजी खोपड़ी और गर्दन को दस्ताने से पोंछ रहा था। जी हाँ, दमित्रिच जो है ना वो देख रहे थे कि मैं छींक दिया तो मेरे छींकने के कारण किसी को असुविधा तो नहीं हो गया ना। तो जैसे ही चारों तरफ देख रहे थे तो उन्होंने क्या देखा, देखे कि ये दूसरी पंक्ति पर बैठे हुए हैं और इनके सामने वाला जो पहली पंक्ति है ना, सामने वाली पंक्ति यानी कि सामने वाली लाइन, इनके ठीक सामने पहली वाली पंक्ति पर एक बूढ़ा यानी कि वृद्ध व्यक्ति बैठा हुआ था और वो अपनी गंजी खोपड़ी और गर्दन को दस्ताने से पोंछ रहा था। यानी कि जब ये छींके थे ना तो इनकी छींक जो है ना उस बूढ़े आदमी के गंजे खोप गंजी खोपड़ी और उनके गर्दन पर पड़ गया था। तो बेचारा जो है ना वो व्यक्ति, वो उसका नाम याद रखिएगा, उसका नाम ही था क्या, ब्रिजालो, ठीक है ना, उसका नाम क्या था, ब्रिजालो। देखिए आगे लिखा गया है। और वो कुछ बड़बड़ाता जा रहा था। अब आप छींक दिए और आपका छींक किसी दूसरे व्यक्ति पर पड़ गया, या फिर मान लीजिए कोई दूसरा आदमी छींक दिया और आप ही के ऊपर पड़ गया, तो आप उसको कुछ बड़बड़ा कर बोलेंगे तो ज़रूर। तो उसी तरह दमित्रिच छींके थे और सामने वाला पंक्ति पर जो वृद्ध व्यक्ति बैठा हुआ था यानी कि बूढ़ा आदमी बैठा हुआ था, उस पर पड़ गया था छींक। तो वो अपनी गंजी खोपड़ी को पोंछ रहा था, गर्दन को पोंछ रहा था और कुछ बड़बड़ा रहा था कि क्या किया यार, ये तो छींक दिया, ठीक है, सारा सारा मूड खराब कर दिया, ठीक है। वही बात है, वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि चिर चिरव्य को यानी कि जो दमित्रिच है ना, दमित्रिच चिरव्य को, वो उस बूढ़े को पहचान लिया। यानी कि दमित्रिच जो है वो क्या किया, जो इनके सामने बूढ़ा व्यक्ति बैठा हुआ था जिस पर छींक पड़ गई थी, ये छींके थे तो पड़ गई थी, उस बूढ़े व्यक्ति को पहचान लिए। वो कौन था, तो वह यातायात मंत्रालय का सिविल जनरल ब्रिजालोव था, ठीक है, याद रखिएगा। उस बूढ़ा व्यक्ति का नाम क्या है, ब्रिजालोव, ठीक है। और वो क्या था, यातायात मंत्रालय का सिविल जनरल, सिविल जनरल, ठीक है। अब आगे क्या हुआ, मैंने उनके ऊपर छींका है, दमित्रिच दमित्रिच ने सोचा, दमित्रिच ने क्या सोचा कि मैंने उनके ऊपर छींक दिया, यानी कि वो क्या है, वो तो यातायात मंत्रालय के सिविल जनरल है और मैंने उनके ऊपर छींक दिया, वो मेरे अफसर नहीं, ये सही है, किंतु तब भी यह कितना भद्दा है, मुझे उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। अब इनको अपनी गलती का एहसास हुआ, सोचे कि वो भले ही हमारे अफसर नहीं हैं लेकिन वो सिविल जनरल तो हैं, ठीक है, ये कितना भद्दा मतलब सुनकर लग रहा है कि मैंने उन पर छींक दिया, तो इसीलिए मुझे क्या करनी चाहिए, माफ़ी मांग लेनी चाहिए। किससे, तो ब्रिजालोव से, जिनके ऊपर मैंने छींका है। तो हल्के से खास कर दमित्रिच आगे झुका और उसके बाद से जनरल के कान में, यानी कि जो ये सिविल जनरल है, इनके कान में कुछ फुसफुसाया। क्या फुसफुसाया कि मैं क्षमा प्रार्थी हूँ महानुभाव, मैं छींका था, मेरा मतलब ये नहीं था कि, मतलब ये माफ़ी मांग रहे थे, मतलब ये बोल रहे थे कि मैं क्षमा प्रार्थी हूँ महानुभाव, मैं छींका था और मेरा मतलब ये नहीं था कि मैं मतलब आपकी इंसल्ट करूँ, यही बात बोल रहा था कौन, दमित्रिच ब्रिजालोव से। तो ब्रिजालोव बोल दिए तुरंत कि अजी कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है, हो जाता हो जाता है, ठीक है, कभी कभी छींक पड़ जाती है, कोई बात नहीं है, मैं तुमको क्षमा कर दिया, यानी कि माफ़ कर दिया। उसके बाद से क्या हुआ, दमित्रिच जो है ना फिर भी नहीं माना, अब इसको अपनी गलती का एहसास हो गया था। फिर वो बोला कि कृपया मुझे माफ़ कर दे, मैं ये जानबूझकर नहीं किया था, मुझसे ये मतलब ये जानबूझकर मुझसे नहीं हुआ। तो फिर ब्रिजालोव बोले कि अरे भाई क्या तुम चुप नहीं रह सकते, मुझे सुनने दो। मतलब ये गेम लकलोचिस द कर्नविल गेम देख रहे थे, सुन रहे थे, तो वही बोल रहे थे कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया है भाई, अब क्या तुम चुपचाप नहीं रह सकते, अब मुझे गेम सुनने दो, ये मतलब लकलोचिस द कर्नविल सुनने दो।
तो आगे क्या हुआ, कुछ घबराया हुआ चेरव्यको यानी कि दमित्री जो है ना झेप में मुस्कुराया और खेल की तरफ मन लगाने की कोशिश की। वो खेल देख रहा था, यानी कि दमित्री जो है ना वो खेल देख रहा था, किंतु उसे आनंद नहीं आ रहा था, उसे खुशी का अनुभव नहीं हो रहा था, बेचैनी उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। यानी कि दमित्रिच जो है ना अब वो तो खेल देखने लगा, लेकिन फिर भी उसे खुशी का अनुभव नहीं हो रहा था, बेचैनी उसके अंदर थी, बेचैनी उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। मध्यांतर में वह ब्रिजालोव के पास पहुँचा। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि मध्यांतर में यानी कि बारह बजे का समय हुआ, उस वक्त जो है ना ब्रिजालोव के पास जो है ना दमित्रिच पहुँच गया। फिर यानी कि दमित्रिच जो है ना जो छींका था ब्रिजालोव पर, यही दमित्रिच बारह बजे पहुंच गया किसके पास, तो ब्रिजालोव के पास, ठीक है। आगे क्या हुआ, थोड़ी देर के लिए उनके आसपास घूमा फिरा और फिर साहस बटोर कर मिनमिनाया, यानी कि ब्रिजालोव के आसपास थोड़ा देर घूमा फिरा और साहस बटोर कर क्या किया, थोड़ा मिनमिनाया, यानी कि बोला, हुजूर मैंने आपके ऊपर छींक दिया है, मुझे क्षमा करें, आप जानते हैं मेरा ये मतलब नहीं था कि मैं आपका इंसल्ट। तो ये बात सुनकर ब्रिजालोव देखिए क्या बोले, अरे बस मैं तो यह भूल भी गया था, छोड़ो अब इस बात को। जनरल जनरल ने कहा, यानी कि जो सिविल जनरल हैं ब्रिजालोव, ये क्या कहते हैं कि अरे बस हो गया, मैं तो ये भूल भी गया था, छोड़ो अब इस बात को, ठीक है। और बेसब्री में उसका अधर फड़कने लगा, यानी कि ये जो दमित्रिच है अब इस ये इसको सब्र नहीं हो रहा था, ये सोचने लगा कि अरे ब्रिजलो ऐसे क्यों बोल रहे हैं, कहते हैं कि भूल गए हैं लेकिन आंखों में विद्वेष भरा है। यानी कि दमित्रिच सोच रहा था कि ब्रिजलो बोल रहे हैं कि वो भूल गए हैं इस बात को, लेकिन फिर भी उनकी आंखों में गुस्सा दिखाई दे रहा है। चिरव्यको जो है ना, यानी कि ये दमित्रिच चिरव्यको, इसको चिरव्यको बोलिए फिर दमित्रिच बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। तो चिरव्यको यानी कि दमित्रिच ने जनरल की ओर संदेह की नज़रों से देखते हुए सोचा, और बात नहीं करना चाहते, मुझे उन्हें अवश्य समझाना चाहिए कि मेरा यह मतलब नहीं था कि यह एक स्वाभाविक सी चीज़ थी, नहीं तो शायद वह यह सोच बैठे कि मैं उन पर थूकना चाहता था। अभी भले ही वह ऐसा ना सोचे, लेकिन बाद में शायद सोचने लगे तो मतलब अब यहाँ पर एक ही बात को पकड़ लिया था कौन, दमित्रिच, ठीक है, कि मैंने उन पर छींक दिया है और मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए। अब बेचारा ब्रिजालो वो बोल भी दिया था कि मैं इस बात को भूल भी भूल गया हूँ, तुम्हें माफ़ भी कर दिया हूँ, अब जाओ, लेकिन फिर भी दमित्रिच देखिए क्या क्या सोच रहा है। वो सोच रहा था क्या कि अभी भी ब्रिजालो क्या है, गुस्सा है, ठीक है, और हो सकता है कि आगे जाकर, अभी नहीं सोच रहे हो लेकिन आगे जाकर शायद ऐसा सोचे कि मैं उन पर थूकना चाहता था, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, घर पहुंचकर दमित्रिच ने अपनी पत्नी को अपने अभद्र व्यवहार के बारे में बताया, ठीक है, मतलब कि जब दमित्रिच अपने घर पहुंचा तो अपने पत्नी को ये सारी बात बताई, अप, अपने छींकने की यानी कि अभद्र बात बताई। और उसके बाद से क्या हुआ देखिए, उसे लगा कि उसकी बीवी ने इस घटना की बात बड़ी बेपरवाही से सुनी। पहले वो सहम गई, पर यह जानकर कि ब्रिजालो पराया अफसर है, निश्चिंत सी हो गई। लेकिन मेरा ख्याल है कि तुम्हें जाकर माफ़ी मांग लेनी चाहिए, उसने कहा, नहीं तो वह सोचेंगे कि तुम्हें भले आदमियों में बैठने का शऊर नहीं है। तो यहाँ पर जो है ना दमित्रिच जाकर ये सारी बात अपने घर अपनी बीवी को बताता है, ठीक है ना। बीवी सुनती है, पहले तो ये मतलब कि अनजान समझकर स्टार्टिंग में जब दमित्रिच अपनी बीवी को बताना यानी कि अपनी पत्नी को बताना स्टार्ट किए थे ये सारी घटना, तो वो नहीं सुन रही थी, ध्यान नहीं दे रही थी। लेकिन जब छींकने वाला बात बताना स्टार्ट किए तब वो ध्यान से सुनने लगी उनकी पत्नी, और आखिर में पत्नी भी ध्यान से सुनी और उन्होंने भी कहा कि देखो भाई तुमने गलत किया है, तुमने उनके ऊपर छींक दिया, तुम्हें उनसे ज़रूर जाकर माफ़ी मांगनी चाहिए, भले ही पराया अफसर है, तुम्हारे अफसर नहीं है, लेकिन वो सिविल जनरल है, इतने बड़े आदमी हैं, जाकर तुम्हें माफ़ी माफ़ी मांगनी चाहिए, ठीक है। और क्या बोलती है पत्नी कि मेरा ख्याल है कि तुम जाकर अभी माफ़ी मांग लो। उसके बाद से क्या हुआ, यही तो मैंने माफ़ी मांगने की कोशिश की थी। अब अपने पत्नी को बताते हैं दमित्रिच, दमित्रिच क्या बताता है अपने पत्नी को, यही तो मैंने माफ़ी मांगने की कोशिश की थी, पर इसका ढंग ऐसा अजीब था, कोई कायदे की बात ही नहीं की, फिर वहाँ बात करने का मौका भी नहीं था। यानी कि दमित्रिच बताया अपनी पत्नी को कि मैं उनसे माफ़ी मांगने की कोशिश की, लेकिन मतलब उसका ऐसा अजीब सा ढंग था, कोई कायदे की बात ही नहीं की, मतलब वो अच्छे से ब्रिजालो बात ही नहीं किए, उसके बाद से बात करने का मौका भी नहीं था उस वक्त, ठीक है। अगले दिन दमित्रिच ने नई वर्दी पहनी, बाल कटवाए। अब दूसरे दिन की बात हो रही है। अगले दिन क्या हुआ, दमित्रिच नया वर्दी पहना, जो कि क्लर्क वर्दी पहनता है उस तरह का वर्दी पहन लिया, बाल कटवा लिया और ब्रिजालो से माफ़ी मांगने गया। अब फिर गया कौन, दमित्रिच, ब्रिजालो से माफ़ी मांगने के लिए गया। तो क्या हुआ देखिए, जनरल का मुलाकाती कमरा प्रार्थियों से भरा हुआ था और जनरल खुद अपनी अर्जियां सुन रहा था। उनमें से कुछ से बात करने के बाद जनरल की निगाह उठी और चेरवेकोव के चेहरे पर जा अटकी। देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो सिविल जनरल थे ना, उनका जो कमरा था, ऑफिस था, उसमें बैठे हुए लोग थे जो उनसे बात करना चाहते, सलाह मशवरा ले रहे थे, ठीक है। जनरल खुद अपनी अर्जियाँ सुन रहा था, यानी कि बहुत सारे लोग थे जो अपनी अपनी अर्जी लेकर आए थे और सिविल जनरल उन सभी लोगों की एक एक करके अर्जियाँ सुन रहा था। उनमें से कुछ से बात करने के बाद सिविल जनरल यानी कि ब्रिजालोव की निगाह किस पर पड़ी, तो दमित्रिच पर पड़ी, जो कि ये एकदम वर्दी पहनकर, बाल कटवाकर, कपड़े पहनकर बहुत ही अच्छे तरीके से गया रहता है माफ़ी मांगने के लिए। तो क्या बोलता है जाकर, जब ब्रिजालोव की नज़र दमित्रिच पर पड़ी तो दमित्रिच बोलता है कि हुजूर कल रात आर्केडिया में अगर आपको याद हो, क्लर्क ने कहना शुरू कर दिया, यानी कि दमित्रिच ने कहना शुरू कर दिया, मैं आ छी, मुझे छींक आ गई थी और आ, ऐसे हुआ था, मैं क्षमा चाहता हूँ, मतलब हकला कर बोल रहा था, ठीक है। ये सारा बात बताने लगा कि मैंने आपके ऊपर छींकी थी, उसके बाद से यार मैं क्षमा चाहता हूँ, ठीक है, ये बोलने लगा। वहाँ पर सभी लोग बैठे हुए थे। अब ब्रिजालो ब्रिजालो जो है ना अपने आप में इंसल्ट महसूस कर रहे थे, वो बोले कि उफ क्या बकवास है, और उसके बाद से दूसरी ओर मुड़ गए, दूसरे आदमी की तरफ मुड़ गए।
मेरी बात सुनते नहीं। डर से पीले पड़ते हुए चेरवेको ने सोचा, इसका मतलब है वह मुझसे नाराज़ है, बात यही ख़त्म नहीं की जा सकती, मुझे यह बात उन्हें समझा ही देनी चाहिए। अब देखिए ये बेवकूफ़, मतलब क्या बताया जाए, जब ब्रिजालोव बोल दिए हैं कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, लेकिन फिर भी ये बात को आगे बढ़ाते जा रहा है। अब ये क्या सोचा, जब ब्रिजालोव बोल दिए कि उफ क्या बकवास है, उसके बाद से चले गए, क्योंकि उनकी खुद की इंसल्ट हो रही थी, वहाँ पर सभी लोग बैठे हुए थे और वहाँ पर इस बात को जाकर बोल रहा है कि मैंने आपको छींक दिया था, मुझे माफ़ कर दीजिए, तो किसी को भी इंसल्ट लगेगा। इसी वजह से ब्रिजालोव क्या बोल दिए कि उफ क्या बकवास है, हटो, और उसके बाद से दूसरे आदमी की तरफ मुड़ गए। तो ये बात सुनकर जो है ना, अब दमित्रिच क्या सोच रहा था, वो ये सोच रहा था कि मेरी बात नहीं सुन रहे हैं, ठीक है, इसका मतलब है कि वह मुझसे क्या है, नाराज़ है, बात यही ख़त्म नहीं की जा सकती है, मुझे ब्रिजालोव को ये बात समझा देनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद से क्या हुआ, जब जनरल अंतिम प्रार्थी से बात करके अपनी निजी कमरे की ओर जाने के लिए मुड़ा तो चिरव्यको उनके पीछे भिनभिनाता हुआ जा पहुंचा। देखिए अब क्या हुआ, जब जनरल जो है अंतिम प्रार्थी यानी कि जो लास्ट आदमी था जो अर्जी लेकर आया हुआ था, उसकी अर्जी सुनकर, उसकी बात सुनकर अपने पर्सनल कमरे में जा रहे थे, तो जैसे ही अपने कमरे में जाने के लिए मुड़े तो चिरव्यको यानी कि दमित्री जो है ना क्लर्क, ये उनके पीछे भिनभिनाता हुआ जा पहुंचा और बोला, हुजूर मुझे माफ़ कर दें, हार्दिक पश्चाताप होने के कारण ही मैं आपको कष्ट देने का दुस्साहस कर पा रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ क्या हुआ, बार बार माफ़ी मांग रहा है, हुजूर मुझे माफ़ कर दे, हार्दिक पश्चाताप होने के कारण ही मैं आपको कष्ट देने का दुस्साहस कर रहा हूँ, ये क्या ज़रूरी है बोलना। अब ये बात बोलने लगा तो ब्रिजालोव को और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया कि एक ही बात को ये मतलब लंबा किए जा रहा है, फैलाते जा रहा है, फैलाते जा रहा है। जनरल ने रुआसा चेहरा बनाया और हाथ हिलाया और बोले कि तुम तो मेरा मजाक उड़ा रहे हो जनाब, और कहकर वो दरवाजे के पीछे छिप गया। आखिर क्या करता ब्रिजालोव बेचारा, जाकर दरवाजे के पीछे छुप गया, बोला कि तुम तो मेरा मजाक उड़ा रहे हो जनाब। अब सभी लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे। दमित्रिच एक ही बात को रट रहा था, बात का बतंगड़ बनाते जा रहा था कि मैंने आपके ऊपर छींक दिया, मुझे माफ़ कर दीजिए। अब ये बात कोई भी सुनेगा तो यही समझेगा ना कि ये व्यक्ति जो है ना मतलब ब्रिजालोव के ऊपर छींक दिया है, सब ब्रिजालोव का मजाक उड़ेगा। यही बात जो है ना इनको मतलब बहुत ही खल रही थी, बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया था ब्रिजालोव को, और वो क्या किए, वो दरवाजे के पीछे जाकर छुप गए। मजाक, दमित्रिच ने सोचा, यानी कि जो दमित्रिच है ना ये सोचा कि मजाक, मुझे तो इसमें कोई मजाक की बात नहीं दिखाई देती, जनरल हैं पर इतनी सी बात नहीं समझते। बहुत अच्छा, मैं इस भले आदमी को अपने अपनी क्षमा प्रार्थनाओं से परेशान नहीं करूंगा, भाड़ में जाए वह, मैं उनके उन्हें एक पत्र लिख दूंगा, मैं अब उनके पास जाऊंगा ही नहीं, हाँ मैं अब नहीं जाऊंगा बस, ठीक है। मतलब अब ये क्या सोच रहा था दमित्रिच कि मुझे तो इसमें कोई मजाक नहीं लगता है, अब मुझे अपने गलती का एहसास है तो इसीलिए मैं क्षमा मांग रहा हूँ, माफ़ी मांग रहा हूँ। इस इतनी सी बात जनरल साहब नहीं समझ रहे हैं, बहुत अच्छा, अब मैं इस भले आदमी को परेशान नहीं करूँगा।
अब इनको मैं परेशान नहीं करूँगा, भाड़ में जाए, अब बस मैं इनको एक पत्र लिख दूंगा, ठीक है, पत्र लिखकर एक बार क्षमा मांग लूँगा, ठीक है, एक बार माफ़ी मांग लूँगा, उसके बाद से मैं इनके पास जाऊँगा ही नहीं, जाऊँगा नहीं, बिल्कुल बस अब जाऊँगा नहीं, इनको परेशान ही नहीं करूँगा, ठीक है। उसके बाद से क्या हुआ, ऐसे ही विचारों में डूबा दमित्रिच वापस घर पहुँचा। ये बात सोचकर जो है दमित्रिच वापस घर आया, पर उसने पत्र नहीं लिखा। उसने बहुत सोचा विचारा, लेकिन वह यह नहीं तय कर पाया कि बात किन शब्दों में लिखी जाए। अतः अगले दिन फिर उसे मामला साफ करने के लिए जनरल के पास जाना पड़ा। अब इसके आगे सुनिए एकदम ध्यान से, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। जब दमित्रिच ब्रिजालोव के पास गया तो पता है क्या बोला? बोला कि श्रीमान, मैंने कल आपको कष्ट देने की जो हिम्मत की थी, ये कहना स्टार्ट किया। कौन? दमित्रिच। तभी जो है ना जनरल ने उस पर प्रश्न सूचक निगाह डाली, मतलब इस तरह देखने लगे गुस्सा होकर। और अभी दमित्रिच इधर अपने बात कह रहा था, मतलब दमित्रिच इधर बोल रहा था और ब्रिजालो जो है ना गुस्से में आ गए थे, अंदर ही अंदर जो है ना गुस्सा थे और गुस्से में इस तरह देख रहे थे। और इधर दमित्रिच जो है ना बोल रहा था कि आप पर हंसने के लिए नहीं, जैसा कि हुजूर ने कहा कि मैं आपके पास आपसे माफ़ी मांगने आया था कि मैंने आपके ऊपर छींकने का कष्ट किया है, मैंने आपके ऊपर छींक दिया और इसी वजह से मैं माफ़ी, मतलब जहाँ तक आपका मजाक उड़ाने का बात है, मैं ऐसी बात कभी सोच भी नहीं सकता, मैं ये हिम्मत कैसे कर सकता हूँ। अगर हम लोगों के दिमाग में ऐसे व्यक्तियों का मजाक बनाने की बात घर कर जाए तो फिर सम्मान की भावना कहाँ रह जाएगी, बड़ों की इज्जत कहाँ रह जाएगी, ठीक है। ये सारा बात बोलने लगा लंबा चौड़ा, और इधर जो है ना ब्रिजालोव का गुस्सा हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से ऊपर जा रहा था, अंदर ही अंदर गुस्सा हो रहे थे। और उसके बाद से बहुत ही तेज़ इनको गुस्सा आया और गुस्से से भरी आवाज़ में इन्होंने ज़ोर से डांटते हुए कहा कि निकल जाओ यहाँ से। गुस्से में कांपते हुए, लाल पीला हरा होते हुए जो है ना ब्रिजालोव बोले एकदम ज़ोर से चीख कर कि निकल जाओ यहाँ से। अचानक इतना तेज आवाज़ और डांटते हुए बोले तो जो है ना दमित्रिच ये डर गया, भय से स्तंभित। चिरव्य को फुसफुसाया, क, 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 क्या मतलब कि यहाँ पर दमित्रिच जो है ना पूरी तरीके से डर गया था, बहुत ही तेज आवाज़ में चिल्ला कर बोले थे ब्रिजालोव कि निकल जाओ यहाँ से। ये मतलब सुनकर जो है ना दमित्रिच पूरी तरीके से डर गया था और डर कर बोला क, क, क्या? तो पैर पटकते हुए जनरल ने फिर दोहराया, यानी कि ब्रिजालो जो जनरल रहते हैं वो फिर इसी बात को दोहराते हैं पैर पटकते हुए कि निकल जाओ यहाँ से, मैं एक बार मैं बोल दिया ना निकल जाओ। उसके बाद से पता है क्या हुआ, चिरव्य को यानी कि दमित्रिच को लगा जैसे उसके भीतर कुछ टूट सा गया हो। लड़खड़ाते हुए पीछे चलकर वह दरवाजे तक पहुंचा, दरवाजे से बाहर आया और सड़क पर चलने लगा। वह ना कुछ देख रहा था ना कुछ सुन रहा था। संज्ञा शून्य यंत्राचलित सा वह सड़क पर बढ़ता गया। घर पहुंचकर वह बिना वर्दी उतारे जैसे का तैसा सोफे पर लेट गया और मर गया।
सोचिए, उसको बहुत दुख लगा था और अचानक डर भी गया था, पैर पटकते हुए डांट कर भगाए थे बिरजलो कि निकल जाओ यहाँ से। वैसे ये भी तो मतलब कम नहीं है, जब माफ़ कर दिए थे तो क्या ज़रूरत था बार बार जाकर माफ़ी मांगने। और उसके बाद से बिरजलो को गुस्सा आ गया, एक तरह से इनकी भी इंसल्ट हो रही थी, भगा दिए, मतलब निकल जाओ यहाँ से बोल दिए। तो दमित्रिच को बहुत बुरा लगा कि उस उन्होंने हमको डांट दिया और चिरवेको को ऐसा लगा कि उनके भीतर कुछ टूट सा गया हो। लड़खड़ाते हुए पीछे चलकर वह दरवाजे तक पहुंचा, दरवाजे से बाहर गया और उसके बाद से सड़क पर चलने लगा। ना कुछ देख रहा था ना कुछ सुन रहा था, मतलब सीधा एकदम अपने घर पहुंचा और अब बिना वर्दी उतारे सोफे पर लेट गया और जब लेटा तो वहीं पर उसकी मौत हो गई, यानी कि मर गया। और यहाँ पर फाइनली दमित्रिच का इंतकाल यानी कि मौत हो जाती है और यहीं पर इस कहानी का दी एंड हो जाता है। कैसा लगा आप सभी लोगों को ये कहानी कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और फाइनली यहाँ पर हो जाता है क्लास ट्वेल्थ के हिंदी का जो चैप्टर नंबर टू है, आप इसको चैप्टर नंबर ट्वेंटी एट भी कह सकते हैं क्योंकि Pratipurti में ये दूसरा चैप्टर है और कुल मिलाकर देखा जाए तो ये अट्ठाईसवां चैप्टर है। तो ये फाइनली चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। और आई होप आप लोग इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन पूछेगा ना आप लोगों के एग्जाम में तो आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, क्योंकि हर एक लाइन को, हर एक पॉइंट को मैं पढ़कर बहुत ही अच्छे तरीके से बताई हूँ, एक भी पॉइंट छूटा नहीं है। तो एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर से आप लोगों को छोड़कर नहीं आना है। अब मात्र एक चैप्टर बचा हुआ है, चैप्टर नंबर उनतीस, जो कि Pratipurti में ये तीसरा चैप्टर है, उसको हम लोग अगले वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद से आप लोगों का ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का बुक पूर्ण रूप से कंप्लीट हो जाएगा। फिर क्या होगा, फिर होगा ये कि क्लास ट्वेल्थ का हिंदी का ये जितना भी चैप्टर मैं आप लोग को वन बाई वन करके पढ़ाई हूँ ना, अब इसी तरह हर एक चैप्टर का वन बाई वन करके आप लोगों को मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, वो भी नहीं तो लाइव, ठीक है। तो लाइव में जुड़ने के लिए तैयार रहिएगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई हूँ, पूरी कहानी समझ में आई है, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है ना तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। आप अपने पड़ोसी है, दोस्तों, छोटे बड़े भाई बहन जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और हाँ, कोई भी कन्फ्यूज़न भी है ना आज की इस वीडियो में आप लोग को जो कुछ भी समझाई कुछ समझ में नहीं आया है, कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी डाउट है तो भी कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।